नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। Class 12th geography chapter number 3 POPULATION COMPOSITION आज हम करने वाले हैं। आशा करता हूं कि आपको हमारी पुरानी Videos भी काफ़ी अच्छी लग रही होंगी और आप हमारी लाइव और ऑनलाइन क्लासेस को भी काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे। सो, आज का चैप्टर हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग है और शॉर्ट भी है। चलो देखते हैं इस चैप्टर में है क्या। सो, इस चैप्टर में बेटा POPULATION COMPOSITION, इट्स लाइक की मात्रा, समझते हो ना what is the meaning of composition, मात्रा कौन किस को, को, कोई चीज़ किस मात्रा में कहाँ होती है, तो इसको हम लोग उस तरह से समझने वाले हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या कहते हैं कि people of any country are diverse in many respect. देखो भाई, हर किसी भी देश के लोग जो हैं वो डाइवर्स मतलब डिवर्स बोलो डाइवर्स बोलो मतलब अलग डिफरेंट होते हैं आपको ये। Each person is unique in his her own way. हर पर्सन अपने तरह में अलग है, कोई काला है, गोरा है, लड़की है, लड़का है, छोटा है, बड़ा है, नीला पीला, हर तरह के लोग हैं यार। हर कोई अपनी अपनी कैटेगरी का बिलोंग करता है। People can be distinguished by their age. लोगों को अलग अलग करने के लिए उनकी अलग अलग एज है, उनका अलग अलग सेक्स है, मेल फीमेल, छोटे बड़े, and their place of residence. कोई रहता है पहाड़ी क्षेत्र में, कोई रहता है ग्राउंड्स पे, कोई रहता है प्लेन्स पे। So there are lots of varieties. ठीक है, ये बेटा आपका जस्ट नॉर्मल टॉपिक्स है, स्टार्टिंग का बेसिक है आपका। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट हमारा है सेक्स कंपोजिशन। ये चीज हमारा सबसे मतलब सबसे मेन चीज पढ़नी है आपको ये, what is the meaning of sex composition. तो रेशियो आप समझते हैं, समझते हो ना रेशियो मतलब क्या होता है? को, कोई चीज किस मात्रा में, एक चम्मच चीनी, एक चम्मच पत्ती, एक गिलास पानी, रेशियो आपका ये, ठीक है, प्रपोर्शन वैसे ही। So what is the meaning of sex composition की तरह से पूछ रहे हैं। तो सबसे पहला बेटा सवाल जो बनता है वो पूछते हैं आपसे, सेक्स रेशियो होता क्या एक्चुअल में? What is the meaning of sex ratio? So the ratio between the number of women, the ratio, एक रेशियो किसके बीच में, women and man in the population. भाई पॉपुलेशन में, जनसंख्या में जो वुमेन एंड मैन के बीच का रेशियो है, ठीक है ना। जैसे मैंने बोला कि भाई नॉर्मली मैंने बात कर लिया यार, हम इस चीज़ को लेते हैं कि भाई, अ, तेरह मेल हैं और नौ फीमेल है, तो ये रेशियो है कि भैया तेरह मेल पे नौ फीमेल है, तो ये रेशियो हो गया। तो ये जो रेशियो है इसी को बोलते हैं हम लोग सेक्स रेशियो, ठीक है बेटा। अगर हम कुछ कंट्रीज की बात करें, इन सम कंट्रीज, कुछ कंट्री के अंदर बेटा सेक्स रेशियो को निकालने के बेटा ये होता है फॉर्मूला, ऊपर पॉपुलेशन मेल की, नीचे फीमेल की, इंटू थाउजेंड, ठीक है। यानी कि यू कैन से कि number of females per thousand, number number of males per thousand female. और अगर हम बेटा इंडिया की बात करें, सो इंडिया फीमेल पॉपुलेशन ऊपर रहती है, मेल पॉपुलेशन नीचे रहती है, इंटू में थाउजेंड, ठीक है बेटा। तो ये इस तरीके से रहता है आपका ये। तो ये एक तरह का आपका शॉर्ट क्वेश्चन आपका बन सकता है जो आपको ये पता होना चाहिए, और ये बहुत इजी भी है बेटा, इसको इतना समझना इतना टफ नहीं है आपका ये। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग हमारा, अब भाई सेक्स रेशियो के बारे में कुछ फैक्ट्स जानते हैं कि sex ratio is an important information about the status of women in a country. एक देश में एक महिला का क्या रोल है, क्या स्टेटस है, उसको जानने के लिए सेक्स रेशियो जानना बेटा बहुत ज़रूरी है। In regions where gender discrimination, जहाँ पे भेदभाव होता है, ठीक है, उन जगहों बेटा अनफेवरेबल होता है सेक्स रेशियो, मतलब मेल एक्स्ट्रा होते हैं, फीमेल बहुत कम होती हैं। Such areas are those where the practice of female foeticide, female infanticide, भ्रूण हत्या बोलते हैं इसको, अबॉर्शन करवा लेना कि पता था पहले कि लड़की है तो अबॉर्शन करवा लेना, डोमेस्टिक वायलेंस, डोरी के लिए तड़पाना, अगेंस्ट वुमेन आर प्रिवेलेंट। जिन बेटा सोसाइटीज में ये सब होता है वहां पे फीमेल का कम होना लाजमी है। अब हमने बेटा पढ़ा था व्हाट इज सेक्स रेशियो। अब हम पूरे वर्ल्ड की बात करने वाले हैं यार, पूरा वर्ल्ड समझते हो, पूरे वर्ल्ड में क्या मतलब, हम तीन चीजें पढ़ेंगे आज अभी, वो चीजें हैं क्या। पहले तो बेटा अगर हम बात करते हैं पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन की, तो बेटा वर्ल्ड पॉपुलेशन में जो सेक्स रेशियो है उसकी एवरेज जो है वो 102 मेल है, 100 फीमेल, समझ रहे हो, यानी कि 100 फीमेल पे 102 मेल हैं, समझे आप लोग, 100 फीमेल पे 102 मेल है, ये एवरेज है। क्या है ये? एवरेज। लेकिन अगर हम बेटा बात करते हैं हाईएस्ट सेक्स रेशियो की पूरे वर्ल्ड में, तो लातविया में सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो मतलब 85 मेल्स पर था, पर 100 फीमेल है ये, ठीक है, 85 मेल्स पर 100 फीमेल्स। लेकिन अगर हम बात करें बेटा, ये तो हाईएस्ट है आपका, क्या हो गया ये हाईएस्ट। अगर हम देखें सबसे लोएस्ट कहाँ पे है तो बेटा क्या बोलोगे, कतर में है। हाईएस्ट लातविया में है और लोएस्ट कहाँ, कतर में, क्योंकि यहाँ पे 311 मेल्स पर 100 female. This shows what, this shows कि भाई यहाँ तो चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम है। बट यहाँ पे एक सोचने की बात यह है कि यहाँ पे जो है लोग बाई कंट्री से आते हैं काम करने के लिए, ये ओरिजिन नहीं है, मतलब ये ओरिजिनल नहीं है, ये जो एक्स्ट्रा हो रहा है मेल, ये लोग बाहर से आ रहे हैं बेटा आपका काम करने के लिए। अगर हम बेटा बात करें कि पूरे वर्ल्ड के यूएन के ग्राफ की बात करें तो सेक्स रेशियो जो है बेटा फेवरेबल है किन कंट्रीज में, 139 कंट्रीज में, और अनफेवरेबल कहाँ पे है, 72 कंट्रीज में आपका वो अनफेवरेबल है। ठीक है बच्चा, तो ये बेटा आपका थोड़ा सा बेसिक था, आई होप आपको ये बेसिक भी क्लियर हो गया हो बेटा, कोई आपको अभी तक डाउट ना हो कि देखो बेटा जो भी हम लोग कर रहे हैं अभी ये, ये बेटा बहुत बहुत जो है आपका वो हम लोग सिंपल चीज़ों को उसको करे जा रहे हैं। ठीक है बेटा, अब बेटा हम लोग चलते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो बेटा हमारा आता है वो क्या आता है हमारा एज स्ट्रक्चर। बहुत ईजी है ये भी, एज स्ट्रक्चर। एक और चीज़ बेटा ध्यान रखना इस चीज़ का, यहाँ पे ये मेल की जगह फीमेल है, ठीक है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा।
अब what is the meaning of age structure? तो it represents the number of people of different age groups. भाई एक से लेके दस साल के कितने लोग हैं, ग्यारह से लेके बीस साल कितने लोग हैं। तो ये जो आपका कैटेगरी है, ठीक है ना, ग्रुप्स हैं, एज ग्रुप्स के, कितने टीन्स हैं, कितने एडोलसेंट हैं, कितने अडल्ट्स हैं, एक तरह से यू कैन से एग्जांपल में इसको बोलते हैं structure. It is an important indicator of POPULATION COMPOSITION. भाई सबसे बढ़िया होता है ये कंपोजिशन को निकालना। Since a large scale size of population in the age group of 1559 indicates a large working population. अगर आप एक चीज देखते हैं, इस एज से लेके इस एज के बीच सबसे ज़्यादा लोग जो है वो वर्किंग है, सबसे अधिक लोग इस एज में काम करते हैं। आप जानते हो 14 तक का कम बच्चा अलाउड नहीं है, लेकिन उसके बाद वो काम करने लग जाता है बहुत से एरियाज में, और इससे कम भी लोग पहले एज काम करते हैं आपको। A greater proportion of population above 60 years represent an ageing, ठीक है ना, ये बूढ़ी पॉपुलेशन है जिसकी एज हो चुकी है, which requires more expense on health facilities. अब ये जो कैटेगरी है ये मांगती है खर्चा, किस चीज़ पर खर्चा मांगती है? खर्चा मांगती है बेटा अपनी हेल्थ केयर पे, अपनी चीज़ों को सुधारने में आपका। Similarly high proportion of young, अब भाई जो हमारा जवान खून है, जो यंग पॉपुलेशन है, would mean that the region has a high birth rate, ठीक है ना, ये आपकी high birth rate and population is youthful. ये मतलब एक नई पॉपुलेशन आ रही है जिसका आपकी जो बड़ी मात्रा में फैल रही है। आप सभी जान रहे हैं पॉपुलेशन बढ़ रही है क्योंकि बर्थ रेट भी आपका डे बाय डे बढ़ रहा है। ठीक है बेटा, ये कंसेप्ट आपका हो चुका है। नेक्स्ट हम लोग बेटा अपने कंसेप्ट पे आते हैं। नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा है एज सेक्स पिरामिड। सबसे इंटरेस्टिंग है भाई, बड़ा मजा आएगा पढ़ने में इसको, बहुत मजा आएगा। The age sex structure pyramid. तो the age sex structure of a population refers to the number of females and males in different age groups. भाई क्या है ये? ये बेटा फीमेल एंड मेल का अलग-अलग एज, अलग-अलग कैटेगरी में, अलग-अलग एज ग्रुप के अंदर बेटा उनका स्ट्रक्चर है। A population pyramid is used to show age sex structure of the population. ठीक है ना, मतलब मैंने बोला एक से दस एज के ग्रुप में कितनी मेल है और कितने फीमेल है, तो ये है एज सेक्स पिरामिड। एक तरह से देखा जाए तो आपका, अगर हम बेटा एक पिरामिड के अगर पढ़ेंगे आगे हम लोग, अगर हम एक ग्राफ पे लेते हैं तो ग्राफ के अगर हम देखते हैं, ग्राफ में लेफ्ट साइड में कौन है, परसेंटेज ऑफ मेल मिलेगी आपको, ठीक है, in each age group, in each age group. ये हम पढ़ने वाले हैं कि एज, एज ग्रुप कैसे कैसे हैं। और अगर हम राइट की बात करते हैं, लेफ्ट में मेल, राइट में female, in each age group, ठीक है। The shape of population pyramid reflects the characteristics of the population. ये बताता है जो भाई आपका जो शेप होगी, अब वो शेप कैसी है, शेप आपकी ऐसी है, ऐसी है या ऐसी है, ये ध्यान रखा जाएगा बेटा, बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा आपका ये, इसको तरीके से पढ़ना है बेटा आपको, ठीक है। तो दोबारा पढ़ लो कि age sex structure of population refer to the number of females and males in different age group, ठीक है। एक से दस साल की उम्र में दस मेल हैं, बीस फीमेल हैं, ठीक है। दस से बीस साल की उम्र में अलग हो जाएगा। तो ये रहता है आपका। अब हम बेटा यही पढ़ने वाले हैं, अलग अलग कंट्री की हम लोग एक तरह से केस स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहला बेटा ग्राफ क्या आता है आपका, एक्सपेंडिंग पॉपुलेशन, ठीक है। इसमें एग्जांपल लेंगे हम नाइजीरिया का। इसका जो आपका बेटा आपका एज सेक्स पिरामिड कैसा देखो, ट्रायंगुलर है। कैसे देखो बेटा आपका, ये बेटा आपका ट्रायंगुलर है, देख रहे हो। जीरो से चार तक की एज में बर्थ जो हो रहे हैं, कितने सारे बर्थ हुए हैं। पाँच से नौ तक के लोग कम है, दस से चौदह कम, मतलब ऐसा हो रहा है देखो। तो ये क्या शो करता है, ठीक है ना। ये बेटा मैंने एग्जाम्पल दिया है आपको ये बुक में भी आपकी, इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा बेटा। सो नाइजीरिया का triangular shape pyramid with a wide base range and is typical of less developed countries. ये डेवलप कंट्री तो नहीं है Nigeria. Larger populations in lower age, larger population is lower age due to high birth rate. ये जो है बेटा आपको हाई बर्थ रेट शो करता है, ठीक है बेटा। हम बेटा चलते हैं आपका अपना आप चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। नेक्स्ट बेटा हमारा आता है कंस्टेंट पॉपुलेशन। क्या आता है बेटा आपका यहाँ पे, next point is constant population. यहाँ पे बेटा हमने एग्जांपल लिया है किसका, ऑस्ट्रेलिया का। इसका पिरामिड कैसा है, उसका ट्रायंगुलर था, इसका बेटा कैसा पिरामिड है, बेल शेप्ड पिरामिड। कैसा बेटा आपका, बेल शेप्ड पिरामिड, ठीक है। देखो दिख रहा है। अब यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे बर्थ रेट क्या है, कम है ना, तो towards the top shows birth and death rates are almost equal. यहाँ पे बेटा क्या, यहाँ पे बेटा बर्थ रेट और डेथ रेट क्या है, बिल्कुल इक्वल रहते हैं आपके। पहले में क्या था, पहले में बर्थ रेट बहुत था, इसमें आपका बर्थ रेट क्या है, इसलिए क्या बेटा, इसलिए बेटा आपका ये कांस्टेंट पॉपुलेशन बेटा आपकी ये कहलाती है। और लास्ट में बेटा क्या आता है हमारा, डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, यानी कि जापान की बात कर रहे हैं। Narrow base and a tapered top showing low birth. देख रहे हैं यहाँ तो भाई बहुत लो बर्थ हो रही है, ठीक है ना। And death rate, the population growth in developed countries is usually zero और नेगेटिव। ये बहुत देख रहे हो जीरो से चार में कितना कम रेट है यहाँ पे,
मैं दिखाता हूँ आपको बड़ा करके ये।
कितना ज़रा सा रेट है। मतलब क्या है कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बर्थ भी कम है और यहाँ पे डेथ रेट भी कम, मतलब ये तो बहुत ही बढ़िया है, यहाँ पे ग्रोथ नहीं हो रही है, ठीक है बेटा। तो बेटा ये जो हमने पढ़ा है बेटा, ये हमारा आज पार्ट वन था। आई होप आपको ये समझ में आ गया हो। बहुत ईजी लैंग्वेज बेटा मैंने पढ़ाया आपको और डेफिनेशंस मैंने दिए बेटा। तो बेटा इसी तरह के आपको लिखने, लिख के आने आपके आंसर अपनी एग्जाम्स में। मिलते हैं बेटा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।